कि सीवी आईसी ने आज एक ट्वीट किया कि आप जो GSTN पर देखिया अभी क्या हो रहा होगा आप जब GSTR 2 भी डाउनलोड करते हैं तो इंपोर्ट का बिल ओफ इंट्री और ऐसी जैट से अगर आपने कोई पर्चेज किया है तो आपको वह पर सो नहीं करता है तो लौ मेंने कर दिया है कि आईसी गेट से आप बिल ओफ इंट्री का पूरा क्लोजर निकाल लिए कब बिल ओफ इंट्री का एक्जामनेशन हुआ था कब उसका फाइल किया गया था बिल ओफ इंट्री क्या इस्टेटस से अभी क्लोज हुआ कि नहीं हुआ इन सारी चीजों को देखना अब आपकी जिन में तारी हो गई है और यह इंट्रीग्रेट कर दिया गया है तो इन्होंने अब आप जो जीस्टी के साथ जो इसका इंट्रीशन हुआ की नहीं हुआ यह सारी चीजें को आप चेक कर सकते हैं आईसी गेट के पोर्टल पे यही सीवी आईसी ने अपना यह आप क्या करिएगा आईसी गेट का जब यह पोर्टल आप ओपन करेंगे आईसी गेट.gov.in तो होम पेज पे ही आप देखेंगे तो मेसेज आ रहा है लाइकि यह कोई आज नहीं है पुराना हो चुका है लेकिन जब अब आपको एक एक चीजों की बातें कही जा रही है तो आप यहां से सारी चीज़ें देख सकते हैं और यह मेसेज भी आ गया है यानि कि अब सारे कुछ अपडेट कर दिये गए आईसी गेट के पोर्टल पे पहले क्या था आधी या दूरी जानकारी पोर्टल पे अवलेबल किया गया था अब आपन लोगों को करना क्या है कि एक वीडियो ना मैं स्पेसल आईसी गेट पे बना दूगा टीजी एफटी के लिए अभी क्या होता है किसी भी काम के लिए हमें बैंक को कॉन्टैक्ट करना परता है कि मैं मेरे कितना बिलाफ इंट्री आउट इस्टेंडिंग दिखा रहा है अरविया के पोर्टल पे तो इन सारी चीजों का बैंक वाले अलग नोटन की करेंगे आपको कि सर मैं एक लिंक भेज रहा हूं और वहां से आप देख लो सराइसी गेट का देख लो टीजी एफटी का देख लो पहली तो एक बात करता हूं मैं आप ते वीडियोज में कि भाई सीधी बात बैंक को पैसा लेता है बैंक तुम्हारे इंपोर्ट का जब पेमेंट कर तो रो लेता है तो बैंक चार्जब लेता है तो उसका काम है सब कुछ कुछ निकालकर देगा आप और भी पात नहीं सीखने के लिए नालेज तो जरूर रूरको बश्यूस और चीजे मांगो ता भे यहां पर यहां से आपको देखे लेफ्ट साइड में बहुत सारे चीज़े हैं चलान इंक्वाइरी जैसे कि आप जब कस्टम ड्यूटी पेमेंट करते हो तो जो चलान नंबर आता है उससे आप यहां पता कर सकते हैं डॉक्मेंट का स्टेटस क्या है डीजी एफटी सिपिंग बिल का क कि नहीं हुआ वो चेक कर सकते हो अचल आड़ीज केयं बिल का क्या थेक्सçon की थिया है यह फूर। अब आपको जैसे बैंक हestroHaag ने कि EDPMS पर दिख रहा है, IDPMS पर दिख रहा है, उन सब कोई बातों को आप थोड़ा सी इनलोड कर सकते हैं और यहां पर जाकर के खुद भी देख सकते हैं, ICGate पर, दूसरी बात मैं आपको बता तुम यहां पर कि अगर आपने सपोर्च करो, किसी और बैंक से, एस्टेट बैंक से आपने इंपोर्ट पेमेंट किया, और उसका AD कोड अगर मान लिजिए, PNB का है, तो PNB वाले भी आपको लेटर बेजेंगे, और SBI वाले भी लेटर मिलेगे, भेजेंगे, और अगर आप उसको कहीं भी एक जगर क्लोज कर देते हो, तो इंपोर्ट के केस में, IDPMS पे RBI का पोर्टल पे ऑटोमेटिक सेट आफ हो जाएगा, और एक्षपोर्ट के केस में, IDPMS पे आपका RBI के पोर्टल पे क्लोज हो जाएगा, इसका हम डीटेल वीडियो अलग बताएंगे, अभी हम डिसकस करेंगे सिप स्टेटस वाप बिल आफ इंट्री ट्रांस्मिशन टू जी एस्टीन, कि क्या GSTN का ट्रांस्मिशन GSTN पे बिल आफ इंट्री का ट्रांस्म पूल के आना है, मैं एक काम करूँगा अभी यही पोर्टल का लिंक आपको अपने वीडियो के नीचे दे दोंगा, वहां से आप लोग अपना देख सकतें, साथ ही ना दोस्त अब मुश्किल मत करना, आप लोग ध्यान रखना कि अब यह नियम हो गया है, कि जो यह बनाओ होगे ना, इसका स्टेटस का प्रिंट निकाल करके अपने फाइल के साथ, अपने बिल ओफ इंट्री के साथ, इंपोर्ट वाले कीस में, एड चरूर करियागा, अधर वाइज क्या हुआ, जब अगर अटैच आप नहीं करोगे, तो जब एसेस्मेंट किया जाएगा, तो ए इसे विल ओफ इंट्री डालना है, सपोस करिए ये विल ओफ इंट्री नंबर में डाल दिया, और यहाँ पर डेट डालना है, तो डेट भी आप यहाँ पर टीडी एम एम और वाई-वाई के फॉर्मेट में आपको डालना है, तो मान दीचे की इसका डेट जो था, ये मान जिताए था चे अगस्ट 2020 तो हमें चाहिए चे अगस्ट 2020 अब वोट कोट कि वोट कोट सबका जितने भी पोट होते हैं चाहे मालिच यह जैसे दिल्ली आया तो पटपरगंज है तो लगाबाद है, या वाई ऐर आया तो इंट्रागंदी इंटरनेशनल एयरपोट है, तो मा और उसके बाद जब आप सब्मिट करेंगे तो इसका सारा स्टेटस आपके सामने आ जाएगा अब देखिए यह कह रहा है बें ट्रांस्मिशन स्टेटस आप टू जी एस्टीन एट आइसी गेट पर इस जी एस्टीन का क्या स्टेटस है बिल आफ इंट्री नंबर यह था च्य अगश्ट चौहजार बीस का ता बिल आफ इंट्री का जो पोर्ट कोड था ओई एंटी एल फोर था रिक्वेस्ट टाइफ एफ आफ फ फ्रेस है रिक्वेस्ट आइप और अगर आजाएगा तो वह एमेंडेट हो जाएगा तो यह एमेंडेट नहीं सही था पर्स्ट थ बिल आफ इंट्री का जो ट्रांसमिट डेट टू जी एस्टी पे ये कब आया तो 9 अगस्ट 2020 को जी एस्टी पे ये आपको शो कर गया था अब जी एस्टीन जो पिक्ट किया उसका डेट भी इनों ने दे दिया 25 अगस्ट 2020 को तो टाइम बगरे सारा कुछ आ जाता है कूड आ यह चीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी का प्रिंट आपको इस यह पूरे का प्रिंट आप अपने साफ लगा करके रख लीजिए इस पे सब कुछ आ जाएगा और यह आपको जिस्टी के लिए कामा जाएगा इसी तरह और जो फंसन है उसके लिए में अ हें अ इसे कंपनी का मैं रहुं करों में ंव किमें इस कंपनी में और मो를 कुंपनी का एकान्ट जो है दिली के नहुईरूप्रेस ब्रॉंच मैं अबू जबाएं है वहां पर क्या हुआ कि मुझे का कि भी है इसा है ना कि मैं आप शिपिंग बेज तो बी आर्सी बेज देना मुझे पीडिया कैसर वो तो आपको भी आर्सी टीजी एफटी के पोटल से डाउलोड करना हुआ मैं मुझे आता ही है एक बील आफ इंट्री का लगबग एट हंड़ेट फिप्टी रुपीज बोलेते हैं मतलब शिपिंग बिल का बी आर्सी डिलीज करने का एट हंड़ेट फिप्टी रुपीज दे के मैं अपना टाइम बी आर्सी पे क्यों खतम करू अपना नेट अपना टाइम अपनी एलेक्रिसीटी क्यों कमपनी का नौकर हो कमपनी मुझे और काम के लिए दे रही है पैस्या और आपको 850 रुपीज आपको बैंक चार्जें दे रहा है कमपनी किसलिए बी आर्सी रिलीज करने के लिए तो नौलेज होना चाहिए आपको मैं वीडियो का अटाइच करता हूँ आप लोग भी नौलेज जरूर ने लिछेएगा बैंक से मांगी है बैंक के आदत खराब मत करीं किसी चीज़ का ठीक है तो चले इस वीडियो को मैं खत्म करता हूँ आयो कि आपको किलियर हो गया होगा और मैं ना इसका थोड़ा से य अधे फिल किये थे वह आपको सारा का सारा डिटेल लेकर के यहां से जैसे यह वाला था भी ट्रांसमिशन यह वाला पोर्टल का यह लिंक मैं यहां से कौपी करके वीडियो में दे दूँगा और आप लोग वहां से सारे वीडियो पर महीने जरूर कर लीजे जो ही आपका video of India. ठीके तो इस वीडियो कर दो कर दो, thank you, bye bye.